जय हिंद दोस्तों, अभी हम MAY2021 का जो टॉप 100 क्वेश्चन है उसको हम कंप्लीट करने वाले हैं करंट अफेयर का। तो वीडियो को ध्यान से देखना, ये आपके आगामी किसी भी एग्जाम में हेल्प करेगा। और पिछले मंथ यानी मई का जो था वो एसपीडी या फिर जो द प्लेटफॉर्म का करंट बुक आया ही नहीं था, ठीक ना। आप अगर मार्केट में देखते होगे तो फर्जी देखते होगे, क्योंकि मेरी बात हुई थी तो वो बुक आया ही नहीं, इसीलिए नहीं हो पाया। अब जून का आएगा यानी मई का, जिसमें पूरा कंप्लीट होगा, तो वो हम आप लोगों को प्रोवाइड करवा देंगे। पर उससे पहले हर मंथ हम लाते हैं 100 करंट अफेयर, तो वो देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मैंने Telegram पे उस प्लेलिस्ट का लिंक शेयर कर दिया था जिसमें आपको जनवरी से लेकर प्रत्येक महीने का वीडियो वहाँ मिल जाएगा, तो उसको भी विजिट कर लेना। चलिए प्रश्न पे आते हैं। पहला दिया गया है, किस बैंक ने खुदरा व्यापारियों को बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के लिए digital platform merchant stock launch किया? मर्चेंट स्टॉक लॉन्च किया आईसीआईसीआई बैंक ने, आईसीआईसीआई बैंक। याद रखना, ये जो मर्चेंट स्टॉक लॉन्च किया ये क्या है? खुदरा व्यापारियों के लिए, खुदरा व्यापारी के लिए। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे यहाँ पे, केंद्रीय मैकेनिकल एनर्जी अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय मैकेनिकल इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान किस राज्य में स्थित है? ये मिलेगा आपको पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में। क्वेश्चन नंबर 3 है, नाटो ने किस देश में डिफेंडर यूरोप 2021 नामक संयुक्त सैन्य अभ्यास शुरू किया? तो ये क्या है? अल्बानिया में, अल्बानिया। आगे एक नाटो का और भी क्वेश्चन है, पर नाटो में कितने मेंबर हैं? 9 मेंबर है। ये कई बार पूछा जाता है, याद रखना है इसको थोड़ा। किस भारतीय राज्य सरकार ने क्लैप नाम से एक स्वच्छता अभियान शुरू किया? क्लैप एक स्वच्छता अभियान है, वो शुरू किया आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश ने। अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश की तो वहाँ के जो गवर्नर हैं, काफ़ी बार पूछा गया इस बार, विश्वभूषण हरिचंदन, विश्वभूषण हरिचंदन। और जो सीएम है वो तो सबको पता ही होगा, जगन मोहन रेड्डी है, JM Reddy, Jagan Mohan Reddy. Question number 5 है, भारत में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब हुई थी? ये हुआ था उन्नीस सौ बिरानवे में, उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था भारतीय राष्ट्रीय महिला आयोग का स्थापना। इसके अंतर्गत जो भी गर्भवती महिलाएं हैं उसको आपातकालीन चिकित्सा देने के लिए वर्तमान में एक व्हाट्सएप हेल्पलाइन शुरू किया गया है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन में क्या हो रहा है कि जो भी कोरोना के पेशेंट हैं उन्हीं का अच्छे से इलाज हो पा रहा है, इनका नहीं हो पा रहा। तो इसी के लिए अभी इसमें काफ़ी मीन्स व्यवस्था लागू की गई है, तो इसीलिए ये ऑर्गेनाइजेशन जो है न्यूज़ में है। तो इसका स्थापना कब हुआ? उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ। आगे हमारा है लितानी नदी और कारून झील जो हाल ही में खबरों में था, किस देश में स्थित है? यह है लेबनान, लेबनान में स्थित है। लेबनान की राजधानी मिलेगा आपको बेरूत, और ये जो नदी घाटी है वो बेक्का घाटी से निकलती है, बेक्का घाटी से। ओके, हाल ही में सेबी के दिशा निर्देशों के अनुसार शीर्ष अधिकारियों के कितने प्रतिशत वेतन का भुगतान म्यूचुअल फंड में किया जाना होगा? तो वो होगा बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत। सेबी के वर्तमान अजय त्यागी ही है, बहुत लंबे समय से हैं और इसका स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ बिरानवे में। जिस वर्ष राष्ट्रीय महिला आयोग का स्थापना हमने ऊपर पढ़ा उसी को हुआ था उन्नीस सौ बिरानवे में ही, पर यह हुआ था बारह अप्रैल को, बारह अप्रैल को हुआ था सेबी का स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे में। आगे वर्षा मम्मी प्रोजेक्ट में पहली बार किस प्रकार की मम्मी, मम्मी मतलब तो लाश, ठीक ना, उसका खोज किया गया, तो वो हुआ गर्भवती मम्मी का खोज किया गया। याद रखना अठारह सौ छब्बीस में पोलैंड के वर्षा में विश्वविद्यालय को यह मम्मी दान में दी गई थी। आगे की मैसस चौदह सौ सात ये क्या है जो हाल ही में खबरों में था, तो ये एक सोयाबीन का प्रकार है। सोयाबीन से जब भी याद आता है याद रखना ये प्रोटीन का सबसे अच्छा सुचालक माना जाता, सुचालक नहीं स्रोत माना जाता है। और सोयाबीन का सबसे उत्पादन इंडिया में कहाँ होता है? मध्य प्रदेश में होता है। यहाँ पे लिखा गया है कि Indian Council for Agriculture Research के सहयोग से पुणे स्थित अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने ये एम ए सी एस चौदह सौ सात नामक सोयाबीन को एक उच्च उपज वाली और कीट प्रतिरोधी किस्म विकसित किया है, ठीक है ना। ये किसने किया है? तो ए आर आई मतलब अगर, अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने किया है, ओके। और इसका खेती पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ इन सब राज्यों में होगा। पुटोला नाच जो कि हाल ही में खबरों में था, ये एक प्रकार का कठपुतली कला है, ये फेमस है असम में। डांस से कई सारे प्रश्न आते हैं, तो पटोला नाच किस राज्य से है? असम से है। और ये क्या है? कठपुतली डांस है एक प्रकार का। भारतीय सेना ने किस राज्य में पहले green solar energy harnessing plant का उद्घाटन किया? ये किया गया सिक्किम में। सिक्किम के जो चीफ मिनिस्टर हैं अब है प्रेम सिंह तमांग। इससे पहले कौन थे? पवन चैमलिंग, जो कि भारत के सबसे लंबे समय तक सर्विंग मेल मतलब पुरुष मुख्यमंत्री जो है वो रहे थे, या सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री भी पूछे तो पवन चैमलिंग होगा। लेकिन अगर महिला पूछ दे, महिला, तो आपका हो जाएगा शीला दीक्षित। शीला दीक्षित जो कि कहाँ की थी? दिल्ली की थी, और वो ग्यारह वर्षों तक रही थी, ग्यारह वर्षों तक, ओके, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे प्रश्न पे आते हैं। एक प्रश्न और सिक्किम से आता है कि सिक्किम पहला देश था जो ओपन डेफिकेशन फ्री था, मतलब खुले में शौच मुक्त पहला स्टेट जो था वो सिक्किम ही था। और साथ ही बायो फर्टिलिटी जो होता है, खाद जो होता है बायो वाला, मतलब जैव खाद, वो मतलब पूरी तरह से आश्रित सिक्किम ही बना था, ठीक ना, जिसमें ढेंचा ये सब खाद आता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, रूसी कुल्या नदी जो हाल ही में खबरों में था, ये किस राज्य में है? ये है ओडिशा में। वहाँ पे कछुओं को लेकर काफ़ी हमेशा वो न्यूज़ में रहता है, ठीक है ना। कछुए वहाँ पे घोंसला बनाते हैं तीन लाख से अधिक, तो ये काफ़ी न्यूज़ में रहता है, ठीक है ना, कछुआ को लेके। तो ये कहाँ पे आपको मिलेगा? ओडिशा में मिलेगा।
राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? यह है पीसी पंत। रिपीट कर लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? पीसी पंत को। जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग दिवस होता है वो हम कब मनाते हैं? 10 दिसंबर को। 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस। इसी दिन जो होता है नोबेल प्राइज़ दिया जाता है। नोबेल प्राइज़ जो होता है वो 10 दिसंबर को ही दिया जाता है। आगे क्वेश्चन नंबर 14 दिया गया है कि कोविड 19 महामारी से निपटने के लिए भारतीय सशस्त्र बल द्वारा शुरू किया गया ऑपरेशन का नाम क्या है? याद रखना एसएसबी, सशस्त्र बल, ठीक ना। ये किया गया ऑपरेशन कोजीत, ऑपरेशन कोजीत। देखो मैं PDF डाल दूंगा Telegram पे, ठीक ना, उसको देख लेना। और ये सारा जो मैंने डिटेल जानकारी दिया है ना तो वो भी पढ़ लेना, ठीक ना, क्योंकि वो हेल्प करेगा आपको। क्वेश्चन नंबर 15 है, पद्मा नदी गंगा का मुख्य सहायक नदी है, किस देश में बहती है? ये बहता है बांग्लादेश में। जब ये पद्मा आ गया तो फिक्स है आपका बांग्लादेश में ही होगा। यह भी थोड़ा न्यूज़ में इसलिए आ गया था क्योंकि वहाँ पे नाव पलट गया था और कहा जाता है कि 30 से अधिक सवार थे, जिसमें 26 लोग मारे गए थे। आगे हमारा सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस सिद्धांत की अवधारणा जिसका उपयोग किस प्रकार के कर लगाने में किया जाता है, तो ये होता है डिजिटल टैक्स के लिए। एसईपी जो सिद्धांत होता है सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस, ये मेनली होता है एक डिजिटल टैक्स। ओके, भारत ने किस देश के साथ 1.4 अरब डॉलर के निजी क्षेत्र के व्यापार और निवेश की घोषणा की है? ये किया है ब्रिटेन के साथ। ब्रिटेन, जिसके जो प्रेसिडेंट हैं जियो बाइडन है, याद रखिएगा। आगे हमारा है, सॉरी जियो बाइडन तो अमेरिका के है ना, इसके कौन है? जियो जॉनसन शायद है, बोरिस जॉनसन, ठीक है ना, बोरिस जॉनसन, ठीक है ना, जिन्हें कोरोना हुआ था ठीक हो गए थे, बोरिस जॉनसन। जियो बाइडन अमेरिका के हैं, याद रखना, थोड़ा कंफ्यूज नहीं करना। किस देश के राष्ट्रीय महासागरीय और वायुमंडलीय प्रशासन ने न्यू क्लाइमेट नॉर्म्स जारी किया है? ये किया है अमेरिका ने, America. INS Kolkata liquid medical oxygen और मेडिकल आपूर्ति लाने के लिए किस देश में पहुंचा है? तो वो पहुंचा है भारत, कुवैत पहुंचा है। ऑपरेशन समुद्र सेतु जो सेकंड है ने एक भाग के रूप में आईएनएस कोलकाता पोर्ट सुवाख कुवैत पहुंचा। यह कुवैत के लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन और चिकित्सा पूर्ति लाएगा। जो भी ऑक्सीजन का कमी है हमारे देश में वो कहाँ से लाएगा? कुवैत से लाएगा। 200 बोतल ऑक्सीजन और 43 ऑक्सीजन कंस्ट्रक्टर प्राप्त करा, मतलब करेगा वहाँ से या कर लिया। 21 मई, सॉरी ये क्वेश्चन नंबर 21 है, MAY2021 तक किसी भी भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री अगर पूछे तो वो हो जाएगी शीला दीक्षित। शीला दीक्षित। और पुरुष में मैंने क्या कहा, पुरुष में हो जाता है मतलब वो पवन चामलिंग, ठीक ना। अभी प्रेम सिंह तमांग है सिक्किम के।
अब देखो ममता बनर्जी तीन बार तो हो चुकी है, तो अब कितनी, मतलब ये अगर सर्वाइव कर पाएगी, पूरा कंप्लीट कर पाएगी, तब वो सबसे लंबे समय तक रहने वाली हो जाएगी, क्योंकि पंद्रह साल हो जाएगा ना उनका। आगे है आपका मेफ्लावर चार सौ क्या है जो हाल ही में खबरों में था, तो ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप है। जो मेफ्लावर चार सौ है ये क्या है, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप है। याद रखना कि मेफ्लावर चार सौ दुनिया का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जहाज है। इस जहाज में सौर पैनल लगाए गए हैं और यह समुद्री प्रदूषण का अध्ययन करेगा और पानी में मौजूद प्लास्टिक और विश्लेषण करेगा, साथ ही जलीय स्तनधारी को ट्रैक करेगा। भारत, अमेरिका और स्विट्जरलैंड जैसे विभिन्न देशों के सैकड़ों लोग इस जहाज को बनाने में शामिल थे। तो इन लोगों ने मिलकर भारत, अमेरिका, स्विट्जरलैंड ने डेवलप किया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप मेपलर 400। किस देश ने भविष्य के एफ डी आई, जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होता है, और विशेष आर्थिक समझौते की छटनी की अनुमति देने के लिए एक कानून बनाया, तो वो किया डेनमार्क ने। याद रखना जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अलग होता है और रिमिटेंस अलग होता है। जैसे इंडिया में कोई कंपनी लगाएगा और विदेश से जो पैसा आएगा वो होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ओके। और एक होता है कि हमारे लोग विदेश में हैं और वो इनकम करके घर में घर खर्ची के लिए या जो भी पर्पस हो, ठीक है ना, उसके लिए अगर पैसा भेज रहे हैं तो वो होता है रिमिटेंस। दोनों में अंतर होता है, एक नहीं कर देना उसको, ओके। क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर विश्लेषण के अनुसार वर्ष 2100 तक जो वैश्विक टेम्परेचर है उसमें कितना प्रतिशत वृद्धि होगा, तो ये चांस है दो दशमलव चार प्रतिशत का, दो दशमलव चार प्रतिशत। हाल ही में खबरों में रहा डी डॉस हमला किस क्षेत्र से संबंधित है, तो डी डॉस कंप्यूटर से रिलेटेड हो जाएगा, जाहिर सी बात है। और डी डॉस क्या है, एक साइबर सुरक्षा से संबंधित है, साइबर सुरक्षा से। डी डॉस का फुल फॉर्म याद रख लो, distributed denial of service, distributed denial of service. ये एक हमला एक ऑनलाइन सेवा में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक भेजकर उसे अनुपलब्ध करवा देना है, मतलब एक ही साथ अगर बहुत सारा डाल दिए तो क्या डाटा हैंग करना शुरू हो जाता है, तो मतलब वो उपलब्ध में नहीं रहेगा, काम का नहीं रहेगा। एक बड़े डीडॉस हमले ने बेल्जियम के 200 से अधिक संगठनों की वेबसाइट को प्रभावित कर दिया, जिसमें सरकार, संसद, विश्वविद्यालय और ढेर सारा शामिल था। याद रखना ये 4 मई को हुआ था। मैं एक स्टोरी बताता हूँ, मतलब बहुत पहले ना क्या होता था कि जिस टाइम व्हाट्सएप नया नया हम लोग यूज़ करना शुरू किए तो कोई अननोन आदमी ना क्या करता था, एक ग्रुप बना लेता था और ढेर सारा लोगों को वहाँ पर जोड़ लेता। तो मैं अपना बताता हूँ, करीब 4 से 5 ग्रुप को मैंने ऐसे क्लोज किया है, क्योंकि मेरे उस टाइम में मेरे पास स्मार्टफोन था, मतलब अच्छा खासा था फ़ोन। तो आप क्या करो ना, व्हाट्सएप पे अगर आप बहुत लंबा लंबा मैसेज कर दो ना, बहुत लंबा मतलब मैसेज कर दो, तो ऑटोमेटिक जिसके पास लो डिवाइस फ़ोन है ना वो हैंग करना शुरू हो जाएगा, ओके, मतलब ऑन ही नहीं होगा उसका। तो ऐसा अगर आप बहुत अधिक भेजते हो तो यही हुआ था अभी हाल ही में डीडॉस हमला। ओके, अब तो हालांकि अब कर दिया कि व्हाट्सएप अगर आप भेजोगे तो रीड मोर का ऑप्शन आता है और मैसेज को छोटा कर देता है, पर पहले ऐसा नहीं होता था। यही मतलब रीजन है कि वो रीड मोर का ऑप्शन दे दिया गया है, नहीं तो पहले काफ़ी अधिक वो हैंग कर देवा देता था मोबाइल को। आगे 26 नंबर, चैनल द्वीप समूह, चैनल द्वीप समूह इंग्लिश चैनल का एक द्वीपीय समूह है, यह किस दो देशों के बीच है? तो ये आपको मिलेगा फ्रांस और यूके के बीच। जो इंग्लिश चैनल है वो भी वही मिलता है फ्रांस और यूके के बीच। या क्वेश्चन में कभी-कभी ये भी आएगा कि वो कहाँ कहाँ होता है, यूके और जो यूरोप होता है ना, पूरा यूरोप कॉन्टिनेंट को ब्रिटेन से कौन अलग करता है, तो इंग्लिश चैनल ही करता है। यानी तो फ्रांस और यूके को कौन अलग करता है, तो इंग्लिश चैनल ही करता है। तो प्रश्न कैसे भी आपसे पूछा जा सकता है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य के हाउसिंग इंडस्ट्री रेगुलेशन एक्ट को असंवैधानिक करार दिया है? ये किया है पश्चिम बंगाल के, पश्चिम बंगाल में था पहले ये। गैंट वुड मॉथ दुनिया का सबसे भारी कीट है, कौन सा? गैंट वुड मॉथ, ये पाया गया ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में। Lord's Resistance Army, Lord's Resistance Army जिसे हाल ही में खबरों में देखा गया, ये संबंधित है युगांडा से, युगांडा। आगे आपका सेबी द्वारा स्थापित सोशल स्टॉक एक्सचेंज पर तकनीकी समूह का प्रमुख कौन बना है? हर्ष बनवाला, हर्षवर्धन, सॉरी हर्ष बनवाला इनका नाम है, एच बनवाला पढ़ते थे। आरबीआई किस प्रकार के बैंकों के लिए दस हजार करोड़ रुपए का एक special long term repo operation आयोजित करने जा रहा है? तो ये करेगा लघु वित्त बैंक के लिए, यानी स्मॉल फाइनेंशियल बैंक के लिए करेगा। याद रखना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आरबीआई के रिगार्डिंग। डब्ल्यू एच ओ ने किस देश द्वारा विकसित सिनोफार्म वैक्सीन के आपातकालीन उपयोग की मंजूरी दी थी? तो ये सिनोफार्म वैक्सीन जो है कोविड नाइन्टीन के लिए है, ये बनाया है चीन ने और ये इमरजेंसी के लिए उपलब्ध करवाया गया है, ताकि बहुत ज़रूरी है, नहीं ठीक हो रहा है तब ये वैक्सीन आप दे सकते हो। ओके, ये टोटल 45 देशों में अभी तक मतलब ये करवा दिया गया है कि दे सकते हो आप। किस संस्था ने मानसिक कल्याण के लिए mobile application Dost for life launch किया है? दोस्त फॉर लाइफ लॉन्च किया है सीबीएसई ने, ताकि जो नौवीं से बारहवीं क्लास के छात्र हैं उनको और अभिभावकों को भी मदद मिल सके कि पढ़ाई वढ़ाई कैसे करना है, ठीक ना दोस्त। हाल ही में Arctic science ministerial sorry Arctic science ministerial को किन दो देशों द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जाएगा? तो ये करेगा आइसलैंड और जापान। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 2021 का थीम क्या है? याद रखना 11 मई को हम मनाते हैं नेशनल टेक्नोलॉजी डे। इस बार का थीम है science and technology for a sustainable future, science and technology for a sustainable future. साथ ही हम ये 11 मई 1999 से पहली बार ये मनाया गया था और हम हर वर्ष 11 मई को मनाते हैं। भारत में पहली बार जो है हंसा थ्री और सतह सतह मार करने वाला का परीक्षण जो किया था इसी वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया था 11 मई को ही।
आठ से नौ मई को किस युद्ध में मारे गए लोगों के स्मरण और सामंजस्य के रूप में जो मनाया जाता है? तो ये हुआ जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस के बीच, आठ से नौ मई में जो मारे गए थे लोग, तो उसके लिए मनाया जाता है आठ से नौ मई को ये यूनाइटेड नेशन असेंबली के द्वारा। मेढक की कौन सी प्रजाति दुनिया में आधिकारिक रूप से सबसे बड़ी है? तो ये है गोलियथ फ्रॉग। गोलियथ फ्रॉग आपको सबसे अधिक देखने को मिलेगा। कोविड नाइन्टीन संक्रमण से निपटने के लिए माउंट एवरेस्ट शिखर पर कौन सा देश सीमा रेखा बनाने जा रहा है? देखो सबसे इससे पहले जो था वो चाइना मना किया था कि कोविड नाइन्टीन के चलते लोग वहाँ पे नहीं जाएंगे, लेकिन सीमा बनाने की अगर बात करें तो वो किया है चीन ने किया है, चीन। ओके, याद रखना जो यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन मैंने फैक्ट लिखा था कि दो तरह से चढ़ने वाला होता है, तो पढ़ लेते हैं इसको, ठीक है ना। चीन ने हाल ही में घोषणा किया कि वो माउंट एवरेस्ट पर सीमा रेखा बनाने जा रहा है। यह चीन की ओर से जाने वाले पर्वतारोही को नेपाल से शिखर पर चढ़ने वाले लोगों से संक्रमित होने से बचाने के लिए किया जा रहा है। इससे पहले नेपाल ने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले लोगों को कोविड नाइन्टीन सकारात्मक निकाले थे। मानसून आने से पहले चोटी पर चढ़ाई आमतौर पर काफ़ी अधिक बढ़ जाती है अप्रैल से जून के बीच। अच्छा, एक प्रश्न और है कि हांगकांग की एक महिला है जो महिला हो मतलब है और सबसे फास्ट जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी है, वहाँ पे मैंने और काफ़ी अच्छे से फैक्ट लिखा है, तो वहाँ पे और अच्छे से हम डिटेल में जानेंगे हिमालय पहाड़ के बारे में। आगे यहाँ पे दिया गया बुखारेस्ट लाइन जो बी नाइन है, ये नाटो का ही है, किस अंतर्राष्ट्रीय ब्लॉग के नौ सदस्यों का एक समूह है? उन क्या हो गया ये, तो ये नाटो का सदस्य है, ठीक है ना। इसमें नौ कंट्री कौन कौन सा है? बुल्गारिया, चेक गणराज्य, एस्टोनिया, हंगरी, लतावनिया, लुथानिया, पोलैंड, रोमानिया और इसको ये स्लोवाकिया, ठीक है ना। ये नाटो के भीतर राजनीतिक परामर्श के लिए स्थापित किया गया है ये। आगे आपका फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने wild life institute of India द्वारा डिजाइन किए गए मोबाइल एप्लीकेशन का उपयोग करके बंदर जनगणना की है? तो ये किया है हरियाणा, बंदर का काउंटिंग किया है जनगणना, मतलब हरियाणा ने किया है। जेजेरो क्रेटर जिसकी तस्वीर हाल ही में खींची गई, ये पार्ट है मंगल का। मंगल मंगल के दो उपग्रह हैं, ठीक है ना, फोबोस और डिमोस, याद रखना थोड़ा। ये पृथ्वी के इस साइड है, इस साइड, और इस साइड क्या है, शुक्र है। ये नासा ने खोजा है। आगे हमारा advanced chemistry cell battery storage ने पीएलआई योजना का जो व्यय था वो कितना था? अठारह हज़ार एक सौ करोड़ रुपया। विदेश से प्राप्त भुगतान के प्रमाण के रूप में बैंक द्वारा जारी किए जाने वाले दस्तावेज का नाम है F I R A. F I R A इसका फुल फॉर्म अगर आपसे कोई पूछ दे तो फॉरेन इनवर्ड रिमिटेंस एडवाइस, जो विदेश में है पैसा भेजता है उसके लिए कोई दस्तावेज है, उसके लिए ये डॉक्यूमेंट चाहिए, एफ I R A.
विश्व बैंक की migration and development brief report के अनुसार किस देश में 2020 में सबसे अधिक रिमिटेंस इनफ्लो हुआ है? तो वो हुआ है भारत में। जो विदेश से पैसा आया हुआ है वो सबसे अधिक भारत में आया, लेकिन परसेंटेज की बात करें तो पहले से अगर तुलना करें तो वो कम हुआ है, लेकिन सब देश से तुलना करें तो वो भी अभी भी अधिक ही है। आईआईटी रोपड़ ने एक नई मोबाइल संशोधन प्रणाली डैश के सिद्धांत पर काम करती है, तो वो करता है वीक स्टोव। ये एक साइंटिस्ट का नाम है, उसके सिद्धांत पर यह काम करता है। किस देश ने पहले ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह की बैठक की मेजबानी की? तो इस वर्ष ब्रिक्स का जो भी सम्मेलन हुआ वो हुआ भारत में, ठीक ना। तो आप आसानी से भारत पे टिक कर सकते हो। भारतीय मूल के वैज्ञानिक डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह का हाल ही में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो उनको मिला विश्व खाद्य पुरस्कार। नाम क्या है इनका? डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेड। ये एक वैज्ञानिक थे। बच्चों में किस प्रकार की बीमारी का प्रमुख कारण एच पी फोर है? तो यह श्वसन रोग है। श्वसन रोग एच पी फोर होता है। साथ ही ये बुजुर्गों को भी प्रभावित करता है जिनका प्रतिरक्षा प्रणाली जो है वो प्रतिरक्षा प्रणाली वो कमजोर है उनको। क्वेश्चन नंबर 49 है, भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम की दूसरी अनुसूची में उल्लेख बैंक को किस नाम से जाना जाता है? उन्हें हम कहते हैं शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक। शेड्यूल यानी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक कहा जाता है, जो दूसरी अनुसूची में शामिल किया गया था। ओके, द क्राइस्टचर्च कॉल किस देश की पहल है? यू है न्यूजीलैंड। याद रखना ऑस्ट्रेलिया भी किया है पर न्यूजीलैंड मतलब ऑस्ट्रेलिया में भी है पर न्यूजीलैंड याद रखना थोड़ा इसको। व्यक्तिगत संगठनों से मिलने वाली सहायता को ट्रैक करने के लिए किस संस्थान ने एक समर्पित पोर्टल कोबी एड लॉन्च किया? ये किया है नीति आयोग ने। कोबी एड किसने लॉन्च किया? नीति आयोग ने। नीति आयोग। कुंडोली प्रस्तावित आरक्षित वन जहां हाल ही में 18 हाथी की मृत्यु हो गई, वो मिलेगा आपको असम में मिलेगा, असम में कुंडोली, ठीक है ना, रिजर्व। अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस जो हर वर्ष हम 15 मई को मनाते हैं, इस बार का थीम क्या है? Families and new technology. Families and new technology इस बार के इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिली हुआ 15 मार्च को, उसका थीम था। ये हम उन्नीस सौ तिरानवे से ही मनाते हैं फैमिली डे वाला, ठीक ना। थियोडोर मेनन द्वारा 1960 में लेज़र के पहले सफल ऑपरेशन की वर्षगांठ पर कौन सा डे मनाते हैं? वो मनाते हैं हम अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस। अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस 16 मई को मनाते हैं, 16 मई को। ये जो ऑपरेशन, ये जो लाइट का जो सफल ऑपरेशन हुआ था, ये 1960 में इसका स्थापना किया गया था और अभी 2021 में इसका मनाए अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस। प्रोफेसर एम एस नरसिम्हन, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो गणित से जुड़े थे। किस टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीत लिया? तो ये जीते हैं राफेल नडाल। फ्रेंच टेनिस दिग्गज राफेल नडाल ने नोवाक जोकोविच को हराकर 10वीं बार इटालियन ओपन खिताब जीत लिया। महिलाओं के फाइनल में मौजूदा French Open champion Iga Swiatek ने कैरोलिना प्लिस्कोवा को हराकर 6-0 से मान लो ये मैच जीत लिया। काफ़ी खतरनाक जीती है।
हजारीबाग रेलवे स्टेशन पर वाईफाई शुरुआत हो गया। इसके साथ ही भारत जो है कुल 6000 स्टेशनों पर वाईफाई लगवा दिया। संयुक्त राष्ट्र द्वारा शांति में एक साथ रहने का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 16 मई को, 16 मई। इस बार का अगर थीम पूछ ले तो वो हो गया recovering better for an equitable and sustainable world. Question number 59 है, दाल की कीमत में वृद्धि को कम करने के लिए हाल ही में भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कदम उठाया गया? तो जो आयात की अनुमति है ना उसको मुक्त कर दिया है, ठीक है ना, मुक्त कर दिया मतलब फ्री, उस पर कोई सरचार्ज नहीं लगाया जाएगा। किस सरकार ने अपने कानून के माध्यम से सूक्ष्म वित्त यानी माइक्रो फाइनेंस को नियंत्रित करने का प्रस्ताव दिया है? तो वो दिया है असम ने। असम। किन संगठनों ने कहा है कि लंबे समय तक काम करने के परिणाम स्वरूप दुनिया भर में प्रतिवर्ष सात दशमलव चार पाँच लाख मौत होता है प्रतिवर्ष? तो ये कहा है डब्ल्यू एच ओ और I L O ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और I L O. World health organisation का स्थापना आपको मिलेगा 1948 में और जो I L O होता है उसका स्थापना हुआ 1919 में। ओके, आगे है आपका ग्रेट सिकटा हैचिंग जो हाल ही में सुर्खियों में था, ये किस देश में होने वाली प्रक्रिया है? तो ये है अमेरिका का, अमेरिका। स्पॉट जो हाल ही में सुर्खियों में था, इसको विकसित किया गया कोरोना वायरस टेस्टिंग के लिए। Spot. University of Illinois Urbana Champaign के शोधकर्ताओं ने जो स्पॉट, इसका फुल फॉर्म है स्केलेबल एंड पोर्टेबल टेस्टिंग की नई तकनीक विकसित किया है, जो 30 मिनट से भी कम समय में लार के नमूने से सटीक परिणाम स्वरूप प्राप्त करेगा और कोरोना वायरस का परीक्षण कर लेगा। याद करना ये लार से कर लेगा, ठीक है ना, वो नाक में डालने वाला वो हट गया। किस देश ने पक्षियों की आबादी पर अपने हालिया अध्ययन के दुनिया में 50 अरब व्यक्तिगत जंगली पक्षियों का अनुमान लगाया है? तो इसमें ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया, जिसमें अकेला अगर घर मतलब गोरैया की बात करें ना तो ये एक दशमलव छः बिलियन है, जो कि गोरैया लगभग क्या है, विलुप्त होने की कगार पर है। हाल ही में सुर्खियों में रहा फरजाद बी विशाल गैस क्षेत्र किस देश में स्थित है? ये देश है ईरान, ईरान में स्थित है। याद रखना ये थोड़ा और इसमें पढ़ना पड़ेगा कि नेशनल ईरानी ऑयल कंपनी ने ईरान में स्थित फरियाज बी गैस फील्ड को विकसित करके पेट्रापस ग्रुप में एक दशमलव सात आठ बिलियन डॉलर का अनुबंध पर हस्ताक्षर कर लिया। इसमें ओ वी एल के पास इस ब्लॉक में 40% भागीदारी रहेगी और ये पहली बार ओ एन जी सी के नेतृत्व वाली एक संघ द्वारा गैस की खोज की। याद रखना ये ओ एन जी सी के द्वारा इसमें संघ की खोज की गई है। State of the economy report किस संस्थान द्वारा जारी किया गया? ये किया गया भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा state of the economy report. किस बास्केटबॉल खिलाड़ी को मरणोपरांत बास्केटबॉल हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? ये मिला कोबो ब्रायंट को, कोमो ब्रायंट को। ये कैलिफोर्निया के हवाई दुर्घटना में मारे गए थे।
यूनाइटेड लॉन्च अलायंस किन दो एरोस्पेस कंपनियों के बीच एक संयुक्त उद्गम है? तो यह है लॉकहीड मार्टिन और बोइंग के बीच। लॉकहीड और बोइंग के बीच दोनों वायुयान की कंपनी है। Mixed martial artist world championship जीतने वाले पहले भारतीय मूल के खिलाड़ी हैं अर्जुन भुल्लर। अर्जुन भुल्लर। के रंग, ये यहाँ पे क्यों होना चाहिए, के राज नारायणन जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे थे तेलुगु भाषा के लेखक, सॉरी तमिल भाषा के लेखक थे के नारायणन। राष्ट्रीय सार्वजनिक प्रसारण प्रसार भारती एक वैधानिक न्याय, स्टैट्यूटरी एक निकाय है, जो कि होता क्या है कि जो संवैधानिक होता है वो भारतीय संविधान में मूल रूप से जुड़ा हुआ है, बाद में जो जुड़ा जैसे कि नीति आयोग, ये सब क्या है, वैधानिक स्टैट्यूटरी बॉडी होता है। ये इसका स्थापना कब हुआ था याद रखना, 1990 में ये पहली बार पारित किया गया था और उन्नीस सौ संतानवे में यह क्या हुआ था, अधिनियम बन गया था। पर्यावरण विज्ञान के संदर्भ में हाल ही में खबरों में रहा ए सेवेंटी सिक्स क्या है, तो ये एक हिमखंड है, हिमखंड। सरकार ने डीएपी उर्वरक पर सब्सिडी 140% की वृद्धि कर दी। डीएपी क्या होता है? डीएपी एक खाद होता है, डायमोनियम फॉस्फेट, डायमोनियम फॉस्फेट जो 500 रुपये से बढ़ाकर अब इसका दाम क्या हो गया, 1200 रुपये कर दिया गया। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थलों की संभावित सूची में जोड़ा है, भारत के किस राज्य में स्थित है? यह है आपके मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश। भारतीय उपमहाद्वीप में जून से सितंबर के दौरान वर्षा ऋतु किस मौसम के रूप में जाना जाता है? तो भारत में यह आता है दक्षिण दक्षिण पश्चिम मानसून, दक्षिण पश्चिम मानसून। पूरे भारत में शकरकंद उत्पादन में कौन सा राज्य अग्रणी है? तो इसमें अग्रणी है ओडिशा, ओडिशा शकरकंद में। किस देश ने वैश्विक न्यूनतम कॉरपोरेट दर 15% प्रस्तावित किया? तो ये किया अमेरिका ने। डोनाल्ड ट्रंप के टाइम में ये 35 था, फिर उसको हटाकर मतलब 28 किया, तो ऐसे अभी क्या है 15% प्रस्तावित है अमेरिका का। यहाँ पे दिया गया डिप कोवेन किस संगठन द्वारा विकसित एक एंटीबॉडी, एंटीबॉडी डिटेक्शन आधारित किट है? तो ये डीआरडीओ ने डेवलप किया है डिप कोवेन, डिप कोवेन। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने एक एंटीबॉडी डिटेक्शन आधारित किट विकसित किया है जिसका नाम डिप कोविन है। इसका अर्थ होता है कि डिपास विडेक्स कोविड नाइन्टीन L L G G antibody microwell ELISA. लोगों के बीच कोविड एंटीबॉडी की उपस्थिति का पता लगाने के लिए इस किट का उपयोग सीरो निगरानी में किया जाएगा। इस किट की सप्लाई के साथ साथ सार्स कोविड टू वायरस में जो न्यूक्लियोकैप्सिड है प्रोटीन का, इसका भी पता लगा सकेगा। 31 मार्च को समाप्त हुई अवधि के लिए आरबीआई द्वारा केंद्र सरकार को हस्तांतरित अधिवेश की मात्रा कितनी है? तो निन्यानवे हजार एक सौ बाईस करोड़ रुपया।
क्वेश्चन नंबर 80 है, भारत और यूनिसेफ द्वारा युवा लोगों को कोविड संकट से निपटने में शामिल करने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया? Young warrior, young warrior. Sunderlal Bahuguna, जो कि याद होगा आप लोगों को कि पेड़ काटने से रोकने के लिए उन्होंने पेड़ से लिपट गई थी, तो उनका हाल ही में निधन हो गया। ये एक पर्यावरणविद थी, चौरानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। ये उत्तराखंड गांव से थी, ठीक ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है सुंदरलाल बहुगुणा। MAY2021 में आयोजित ब्रिक्स एस्ट्रोनॉमी वर्किंग ग्रुप की बैठक की मेजबानी भारत ही करेगा। जहाँ ब्रिक्स आए नहीं इस बार तो भारत पे टिक कर लेना, अपना काम निकल जाएगा। हाल ही में संवाद और विकास के लिए संस्कृति विविधता के लिए विश्व दिवस मनाया गया 24 मई को। इस बार का थीम जो था world day for cultural diversity and sorry world day for cultural diversity for dialogue and development. OP Bhardwaj जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये इन्हें मिला था द्रोणाचार्य पुरस्कार और ये बॉक्सिंग के कोच थे। क्लाइड स्पॉट, क्लाइड स्पॉट जो हाल ही में चर्चा में था, ये बृहस्पति पे मिला है। बृहस्पति पे, बृहस्पति का ये याद रखना, ये जो खोजा है वो नासा ही नहीं खोजा है, नासा नहीं खोजा है, जूनो सैटेलाइट से, जूनो अंतरिक्ष यान से। और साथ ही बृहस्पति के जो आगे क्वेश्चन 86, कोविड नाइन्टीन उपचार में इस्तेमाल होने वाले ई सी एम ओ का अर्थ क्या होता है, यानी इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका होता है extra corporeal membrane oxygen, extra corporeal membrane oxygen. Bharat में कूनो राष्ट्रीय उद्यान, जो कूनो नेशनल पार्क है, ये मिलेगा आपको मध्य प्रदेश में। परमाणु ऊर्जा आयोग के पूर्व अध्यक्ष और पद्मश्री पुरस्कार विजेता का नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया? ये थे श्री कुमार बनर्जी, श्री कुमार बनर्जी। जानवरों से मनुष्य में बीमारियों का प्रसार को रोकने के लिए डब्ल्यू एच ओ और उसके भागीदारों द्वारा स्थापित पैनल का नाम क्या है? यह है one health panel, one health panel. आगे आपका ओ एस सी यानी one stop, one stop centre किस केंद्रीय मंत्रालय की प्रमुख योजना है? तो यह महिला और बाल विकास मंत्रालय का, महिला और बाल विकास मंत्रालय। 2021 में अधिसूचित गए सोशल मीडिया नियमों में कौन सा मंत्रालय जुड़ा हुआ है? इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। कौन सा संगठन सूचीबद्ध कंपनियों में फॉरेंसिक ऑडिट करने के लिए लेखा परीक्षकों की नियुक्ति की जा रही है? ये कर रहा है सेबी, सेबी। आगे आपका वैशाख, मई के महीने में पूर्णिमा के दिन किस धर्म का पवित्र दिन होता है? तो बौद्ध धर्म का वैशाख। किस भारतीय अर्थशास्त्री को स्पेन के प्रिंसेस ऑफ ऑस्ट्रियस अवार्ड यानी प्रिंसेस ऑफ ऑस्ट्रियस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ये किया गया है अमर्त्य सेन को, अमर्त्य सेन। हाल ही में चर्चा में रहा टाइग्रो किस देश में स्थित शहर है? यह है इथोपिया में, इथोपिया में स्थित है टाइग्रस। खबरों में रहा prevention of anti social activist act जो कि किस केंद्र शासित प्रदेश में पेश किया जाएगा? ये किया जाएगा लक्षद्वीप में, लक्षद्वीप।
किस राज्य ने संपत्ति के नुकसान की वसूली के लिए अधिनियम बना दिया? ये किया है हरियाणा ने। हरियाणा। यूएचआई क्या है जो इसे केंद्र सरकार राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन के तहत लॉन्च करने जा रही है? तो इसका फुल फॉर्म है unified health interface. Unified health interface सरकार ने राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन के तहत संचालन के विस्तार को फास्ट ट्रैक पर करने का निर्णय लिया है। सरकार एक यूनिफाइड हेल्थ इंटरफेस शुरू करने जा रही है जो लोगों को ऑनलाइन चिकित्सा परामर्श और लैब टेस्ट की बुकिंग सहित स्वास्थ्य सेवाओं की मेजबानी के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म भी मतलब सक्षम बनाएगा। आगे आपका सारस कोविड टू वायरस का अनुवांशिक पदार्थ कौन सा अणु है? तो ये R N A, ribonucleic acid. Question number एक सौ नंबर पे है, सबसे तेजी से माउंट एवरेस्ट फतह करने वाली त्यांग यिन हांग किस देश से संबंधित है? यह है हांगकांग से। हांगकांग हांगकांग के पर्वतारोही त्वांग जो यिंगहांग है, महिला द्वारा सबसे तेजी से दुनिया की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट पर चढ़ने का रिकॉर्ड बनाया है। चौवालीस वर्षीय ये पच्चीस घंटा पचास मिनट में रिकॉर्ड बना लिया। इससे पहले जो था पचहत्तर वर्ष की एक थी आर्थर मुई, ये सबसे उम्र दराज अमेरिकी यात्री है जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी हुई थी। सबसे लास्ट क्वेश्चन है आपका, action and investment in menstrual hygiene and health अट्ठाईस मई को मनाए जाने वाला इसका जो मतलब विशेष दिवस का थीम था, विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस का थीम था इस बार का, action and investment of menstrual hygiene and health. Okay, तो याद रखना अट्ठाईस मई को ये मनाया जाता है पूरे दुनिया भर में। यहाँ हम सेशन को एंड करते हैं। टोटल एक सौ एक प्रश्न थे। आपको सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। आई थिंक अच्छा लगा होगा, कुछ सीखने का मौका मिला होगा। दोस्तों के साथ मेरे भाई जरूर शेयर करना। यहाँ पे मैं नहीं करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।